Welcome to my channel guys, स्वागत है आप लोगों का मेरे चैनल में। सो गाइस देखिए MARKET के कुछ मूव्स के बारे में जैसे कि अभी मैं आपको बता दूं कि हाँ, पहले आप कह सकते हो कि MARKET के INTRADAY में वो लगभग आप कह सकते हो एक प्रतिशत की तेज़ी देखने को मिली थी एंड STOCK आप कह सकते हो गैप अप ओपनिंग देखने को मिली थी, अगर पाँच मिनट का चार्ट लगाओगे तो गाइस, लेकिन फिर उसके अंदर थोड़ा सा फॉलिंग भी आया था। गाइस देखिए बाजार को यूएस के फेड का ब्याज दर के को स्थिर रखने का फैसला पसंद आया है एंड इससे घरेलू इक्विटी में जोखिम से बचने की भावना व संभावना तो कि थोड़ी कम हो गई है। एंड यूएस के फेड चेयरमैन जेरोम पॉवेल ने संकेत दिया है कि अमेरिकी केंद्रीय बैंक का चार दशकों तक का अब तक का सबसे अधिक मतलब जो शक्ति जो सबसे आक्रामक शक्ति का चक्र समाप्त होने का के कगार पे है। गाइज अब वहीं अगर मैं बात करूं आपसे NIFTY50 के बारे में, तो NIFTY50 जैसे कि अभी हाल फिलहाल में आप देख सकते हो कि जो मेरी वीडियो है उसके अकॉर्डिंगली गाइस उन्नीस उन्नीस एक एक सौ बत्तीस पे STOCK चल रहा है। गाइस वहीं अगर आप जैसे कि मैं आपको बता दूं कि फेड प्रमुख जेरोम पॉवेल ने एंड जो ऊंची महंगाई दर है उसके बावजूद भी लंबी अवधि में महंगाई की दर नियंत्रण में रखने की उम्मीद बताई है और उनके इसके बयान के बाद से गाइस पॉजिटिविटी देखने को मिली है MARKET के अंदर। मतलब कह सकते हो एक पॉजिटिव वेव अब MARKET के अंदर आया है। मतलब MARKET इतना फॉल हो रहा था, रीज़न आप कुछ भी ले सकते हो, इसराइल की लड़ाई ले लो, फेड के रिजल्ट्स ले लो, इंटरेस्ट रेट ले लो, ठीक है ना। ये देखिए जियोजित फाइनेंशियल सर्विसेज के पीवी के विजय कुमार का कहना है कि इससे बॉन्ड यील्ड में तेज़ी से गिरावट आई है और बाज़ारों ने इस पर अपना पॉजिटिविटी जताई है। गाइज अगर मैं ग्लोबल MARKET की बात करूं तो गाइज देखिए वहीं अमेरिकी बाज़ारों को खुश कर दिया है कि कल एस एंड पी जो 500 है वो इंडेक्स कम से कम अगर मैं बात करूँ ना आपसे वन प्रतिशत मतलब वन परसेंट तक की तेज़ी देखने को मिली थी एंड एक नंबर को ये आपने 200 डे के मूविंग एवरेज को भी पार करता दिखा था। गाइस देखिए Dow Jones industrial average 0.67% बढ़कर बंद हुआ एंड इसी तरह नैस्डैक कंपोजिट 1.64% बढ़ गया। इस इस बीच ऑस्ट्रेलिया में भी एस एंड पी और आप लगा लो A S X two hundred index one point twenty percent बढ़ गया है। इस ये लगभग दो सप्ताह में अपने उच्चतम स्तर के करीब पहुंच गया है। इस टेक शेयरों में आई तेजी के दम पर अधिकांश एशियाई बाजारों में भी तेजी आई है। जापान के निक्केई की अगर मैं बात करूँ ना आप लोगों से, उसमें 225 में मतलब उसमें 1.2 प्रतिशत की तेज़ी देखने को मिली एंड बैंक ऑफ जापान की तरफ से उम्मीद से कम आक्रामक रुख अपनाने के बाद लगातार तीसरे दौर में भी इसमें तेज़ी देखने को मिली थी। गाइस वहीं दक्षिण कोरिया के कोस्पी में मतलब आज लगभग दो प्रतिशत की तेज़ी देखने को मिली थी।
एंड हांगकांग हांगकांग के हैंगसेंग इंडेक्स की अगर मैं बात करूँ तो उसमें डेढ़ प्रतिशत की मतलब बढ़त के साथ वो खुला था। गाइस वहीं बॉन्ड यील्ड में गिरावट आई है। आपको पता है ना टेन ईयर का जो यूएस का ट्रेजरी यील्ड है, दो हफ्तों से, दो हफ्तों में ही पहली बार मतलब ये कम से कम फोर पॉइंट सेवेंटी फाइव प्रतिशत के नीचे गिर गया। इससे भी बाज़ार में जोश आया है। एंड गाइस इसी निकट टाइम से डॉलर इंडेक्स में 106 प्रतिशत के सॉरी 106 पर मतलब ये आपके पर गया है। एंड जो ब्रेंट और क्रूड है वो भी 85 डॉलर पर और टेन ईयर अमेरिकी बॉन्ड यील्ड 4.75 प्रतिशत SHARE पर रहने की उम्मीद है। गाइस ये SHARE बाज़ार के लिए अनुकूल स्थिति में देखने को मिलते हैं। अगर मैं आप लोगों से बात करूँ ना कि रुपया का क्या सीन है, मतलब रुपीज़ का, गाइस रुपीज़ की बात की जाए तो आज के दिन शुरुआती ही टाइम पे अमेरिकी डॉलर के मुकाबले भारतीय रुपया आठ पैसे से बढ़कर तिरासी पॉइंट बीस डॉलर पर पहुंच गया and dollar index zero point five फीसदी से गिरकर एक सौ छः पॉइंट चौंतीस के स्तर पे आ गया है। गाइस देखिए डॉलर इंडेक्स दुनिया की बड़ी मुद्राओं के मुकाबले ग्रीन बैक के मूवमेंट को ट्रैक करता है एंड रुपये में मजबूती से भी बाजार को सपोर्ट मिल रहा है। गाइस आई होप आपको ये चीज़ समझ में आई होगी। तो गाइस बीच में बाज़ार बहुत ही वॉलेटाइल हो रहा था, लेकिन अब थोड़ा सा इसमें स्थिरता देखने को मिल रही है, बुलिश भी देखने को मिल रहा है, तो थोड़ा सा इस पर अपनी नज़र बनाकर चलेगा। बाकी गाइस कोई रिकमेंडेशन फ्रेंड्स ये स्टडी पर्पज से वीडियो है, चैनल पर नहीं है तो लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलिए। बाय गाइस, नेक्स्ट वीडियो में।